फामान खान इन दिनों बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है, emotionally बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल है फामान खान, वो देखे हर एक एमोशन को अपने फैन्स के साथ शेयर करते हैं, जाहे वो खुश हो, जाहे वो दुखी हो, जाहे वो यूनों सैड हो, हैपी हो, वो हर एक फेस को अपने फैंस के साथ शेयर करते ही रहते हैं और इन दिनों कुछ जादा ही कर रहे हैं मैं आपको बता दूँ कि रिसेंटली फामान खान बहुत ही जादा उदास हैं बहुत ही जादा परिशान है फामान खान और वो किसी को बहुत ही जादा मिस कर रहे हैं मैं आपको बता दू कि फामान खान ने रीसेंटल एक जीता है you know star eminence awards तब बहुत ज्ञादा खुश नजर आए फामान खान और उन्होंने कहा कि ऐसे आवोर्ड जो हैं होने चाहिए you know in order to you know motivate the actors और करने के लिए लिए लेकिन अब फिमालो किसी को बहुत ही जादा मिस्स कर रहे हैं बहुत ही जादा इन्हों फरमांट ख क्ल दुखिया है वा इसomos कहों अब को बताते हैं कि क्या कारण है उसका मंच के साथ हिमाश्य सोनी क्या सूनी छेनलियली में पर आपका स्वागत दरसल फामान खान ने रिसेंटली अपने स्टोरी पर अपने भाई का एक वीडियो शेयर किया है, जी हाँ अपने भाई को बहुत जादा मिस्स कर रहे हैं, आपको बता दूँ किसी पहचान के महताज नहीं है, नहीं थे, माफ कीजिएगा, अब वो इस दुनिया में नहीं रह जो की बहुत ही जादा दुखत घटना है और यही बात फामान खान जो है वो सोचकर बहुत जादा दुखी है फाराज खान उनके बड़े भाई थे और आपको याद होगा तो अगर आपने फरेभी और महंदी जैसी मूवीज देखी है तो इसमें फामान के बिग ब्रदर या एक इंस्टेग्राम पेज पर डला है जिसमें दुलहन बनु में तेरी फिल्म के लिए उन फिल्म को देखने की अपील की गई है कि अगर आप तक इस मूवी को नहीं देखा है तो प्लीज देखिए एक बार बिकुर इस वो मूवी सच में बहुत ही जादा मास्टर पीस थी जब मिस्टो करते हैं तो Bott視 में पार डोब होता क्या है फैना कि अगर बीच चला जाता है तो वो उपके दिल में रहना हो लेकिन जो यह सब्सक्राइब कर दिए और यूट्यूब चैनल को विच जोपने जिन्दगी लाइफ को इस दूआ है बाकी आपको कैसा लगा यह वीडियो कॉमेंस सेक्ष्ट में लिख कर जरूर बता दिजे बाकी एंटरेटेंब्स की खबरों के लिए आप सब्सक्राइब क दिजे मेरे यूट्यूब चैनल को विच जोर्नलिस्ट हिमाश्र सोनी नमस्कार